क्या दोस्तों आपको पता है हाल ही में सुर्खियों में रही ओसेरिया जोशी किसकी एक प्रजाति का नाम है? भारत देश का पहला कौशल विकास विश्वविद्यालय कहां खोला जाएगा? उत्तर प्रदेश ने अपना स्थापना दिवस कब मनाया? ऐसे ही पंद्रह बड़ी खबरों को कवर करते हुए हमने आज का बोले तो 25 जनवरी 2021 का करंट अफेयर का वीडियो तैयार किया है। क्वालिटी की दृष्टि से बेस्ट यह वीडियो आप लास्ट तक देखें। लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। और अभी तक आपने हमारी GK 2020 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आने वाले हर एक वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। बिना वक्त गंवाए हम चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन, प्रतिवर्ष उत्तर प्रदेश दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष उत्तर प्रदेश अपना स्थापना दिवस मनाता है 24 जनवरी को, यानी कि कल ही 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश ने अपना स्थापना दिवस मनाया। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है उत्तर प्रदेश। और यहां आप मैप में देखिए दोस्तों, उत्तर प्रदेश किन किन राज्यों से अपनी बॉर्डर साझा करता है, तो आप इमेज में देख सकते हैं दोस्तों, यहां पर है उत्तर प्रदेश से अलग हुआ है उत्तराखंड, यहां पर हरियाणा है, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, यहां दोस्तों थोड़ा सा है यहां पर झारखंड और बिहार, इतने राज्यों से अपनी बॉर्डर साझा करता है। और उत्तर प्रदेश दिवस का उद्घाटन समारोह कहां आयोजित किया गया? अवध शिल्पग्राम में। और दोस्तों कोई भी बड़ी इवेंट बनती है तो इनसे जुड़े हुए कुछ वन लाइनर क्वेश्चन की भी मैं आपके सामने चर्चा करता हूं, क्योंकि बड़ी घटना हो तो ऐसा तो नहीं कोई भी एक ही क्वेश्चन जो हमने मुख्य क्वेश्चन सेट किया है वो ही Examination में पूछ लिया जाए। कुछ ऐसे भी क्वेश्चन हो सकते हैं जो इस इवेंट से जुड़े हुए होते हैं, और इसीलिए मैं ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन आपके सामने रखने का प्रयास करता हूं। जैसा कि उत्तर प्रदेश दिवस का उद्घाटन समारोह की अध्यक्षता किसने की है? उत्तर प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने यह उद्घाटन समारोह की अध्यक्षता की। और उत्तर प्रदेश दिवस का उद्घाटन समारोह के मुख्य अतिथि कौन थे? तो यहाँ इमेज में देख सकते हैं दोस्तों, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ इस समारोह के मुख्य अतिथि थे, चीफ गेस्ट थे। और यह यूपी दिवस का चौथा संस्करण है जो 24 जनवरी से 26 जनवरी तक चलेगा, यानी कि तीन दिवसीय यह कार्यक्रम चलेगा। और वर्ष 2021 के उत्तर प्रदेश दिवस की थीम क्या है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, वर्ष 2021 के उत्तर प्रदेश दिवस की थीम क्या है? आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश, महिला युवा किसान, सबका विकास सबका सम्मान। इसी थीम के साथ उत्तर प्रदेश ने अपना स्थापना दिवस मनाया है।
और उत्तर प्रदेश दिवस के अवसर पर खेल जगत में उल्लेखनीय उपलब्धि हासिल करने वाले पुरुष खिलाड़ियों को लक्ष्मण पुरस्कार तथा महिला खिलाड़ियों को रानी लक्ष्मीबाई पुरस्कार दिया जाता है उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार के द्वारा। कोई भी पुरुष खिलाड़ी है, उन्होंने खेल जगत में उल्लेखनीय उपलब्धि हासिल की है तो लक्ष्मण पुरस्कार दिया जाता है उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा, और महिला खिलाड़ियों को रानी लक्ष्मीबाई पुरस्कार दिया जाता है। और दुग्ध उत्पादकों को गोकुल पुरस्कार एवं नंद बाबा पुरस्कार दिए गए। और इस मौके पर विश्वकर्मा श्रम सम्मान योजना और एक जनपद एक उत्पाद योजना के तहत उन्नत टूल किट का वितरण भी किया गया। और micro small and medium enterprises विभाग का एक एप्लीकेशन भी इस मौके पर लॉन्च किया गया। ओके, और जब बात करते हैं दोस्तों उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश की कैपिटल का नाम है दोस्तों लखनऊ, और लखनऊ को नवाबों का शहर भी कहा जाता है। उत्तर प्रदेश के राज्यपाल मुख्यमंत्री के बारे में तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन आज कुछ नए फैक्ट की चर्चा कर ले। तो उत्तर प्रदेश में एक प्रसिद्ध रंगमंच है और यह रंगमंच का रूप है नौटंकी। और नौटंकी किस थीम पर बेस्ड है? तो इसकी विषय वस्तु प्रायः प्रेम प्रसंग युक्त फारसी साहित्य पर आधारित आधारित होती है। तो दोस्तों यह हमारे भारतीय कला और संस्कृति से जुड़ा हुआ यह फैक्ट भी आपको याद रखना है। यह नौटंकी किस राज्य में? उत्तर प्रदेश राज्य में। और दोस्तों इसी तरह हर क्वेश्चन से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपके सामने रखता हूं। हमारा यह तरीका आपको अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। दूसरा क्वेश्चन, हाल ही में सुर्खियों में रही ओसेरिया जोशी किसकी एक प्रजाति है? सुर्खियों में रही है यह ओसेरिया जोशी किसकी एक प्रजाति है? यह एक चींटी की नई प्रजाति है जिसको हाल ही में खोजा गया है केरल एवं तमिलनाडु में। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है चींटी, बोले तो ओसेरिया जोशी। ओके, ओसेरिया प्रजाति की चींटियों की दो दुर्लभ प्रजातियों की खोज कहां की गई है? केरल और तमिलनाडु में। ओसेरिया प्रजाति के इन चींटियों की खोज किसने की है? तो याद रखो, इमेज में आप देख सकते हैं ओसेरिया जोशी चींटी की एक नई प्रजाति खोजा है पंजाब यूनिवर्सिटी पटियाला के प्रोफेसर हिमेंद्र भारती के नेतृत्व वाली शोधार्थियों की टीम ने यह चींटियों की नई प्रजाति की खोज की है। किस राज्य में? केरल और तमिलनाडु में। और इसे भारत सरकार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के स्वायत्त संस्थान Jawaharlal Nehru centre for advance scientific research, short में बोले तो जे एन सी ए आर के जीव विज्ञानी प्रोफेसर अमिताभ जोशी के सम्मान में ओसेरिया जोशी नाम दिया गया है। अमिताभ जोशी के नाम पर दोस्तों यह नाम दिया गया है और यह खोज जर्नल जूकीज में प्रकाशित हुआ है।
तीसरा क्वेश्चन, भारत के सबसे लंबे रोड आर्च ब्रिज का उद्घाटन कहां किया गया? भारत देश के सबसे लंबे रोड आर्च ब्रिज का उद्घाटन हाल ही में किया गया है मेघालय राज्य में। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है मेघालय। लेकिन मेघालय में कहां उद्घाटन किया गया वो भी एक क्वेश्चन बन सकता है। भारत के सबसे लंबे रोड आर्च ब्रिज का उद्घाटन मेघालय में कहां किया गया? मेघालय के पूर्वी खासी हिल्स जिले के सोहबर में किया गया है। और भारत के सबसे लंबे सड़क आर्च ब्रिज वाहर ब्रिज का उद्घाटन किसने किया है? मेघालय के मुख्यमंत्री कॉनराड संगमा ने इस ब्रिज का उद्घाटन किया। और इस परियोजना को 2013 में मंजूरी दे दी गई थी, 2014 में काम शुरू हुआ और यह पुल दिसंबर 2018 में पूरा हुआ, जिसका हाल ही में उद्घाटन किया है कॉनराड संगमा ने। और मेघालय की बात करें तो मेघालय की कैपिटल का नाम है शिलोंग। मेघालय के राज्यपाल कौन है? सत्यपाल मलिक। और मेघालय के मुख्यमंत्री कॉनराड संगमा। दोस्तों ये बेसिक इंफॉर्मेशन मैंने आपको बताई, लेकिन आज मैं आपके पास मांग रहा हूं मेघालय से जुड़े हुए कुछ नए फैक्ट आपके पास है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलिएगा। अगला क्वेश्चन, प्रतिवर्ष 25 जनवरी को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? प्रतिवर्ष 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में मनाया जाता है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है नेशनल वोटर्स डे। कब मनाया जाता है? 25 जनवरी को। तो देखो, राष्ट्रीय मतदाता दिवस 2021 की थीम क्या रखी गई है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बनता है दोस्तों आज के दिन से जुड़ा हुआ। राष्ट्रीय मतदाता दिवस प्रतिवर्ष 25 जनवरी को मनाया जाता है, लेकिन इस साल की थीम क्या रखी गई है? सभी मतदाता बने सशक्त, सतर्क, सुरक्षित एवं जागरूक। और दोस्तों मैंने जो हमारे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की ऑफिशियल साइट थी वहां पर जाकर हमने यह थीम डाउनलोड की, तो इस तरह की इमेज मैंने पाई। हम है सशक्त, सतर्क, सुरक्षित, जागरूक। यानी कि थीम रखी गई है सभी मतदाता बने सशक्त, सतर्क, सुरक्षित एवं जागरूक। और दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र की नुमाइंदगी करने वाले चुनाव आयोग ने मतदाताओं को शानदार तोहफा दिया है। और यह शानदार तोहफा क्या है? देश के मतदाताओं को 25 जनवरी को मतदाता दिवस के मौके पर electronic electors photo identity app यानी कि ई इपिक का उपहार दिया गया है। यानी कि इस मोबाइल एप्लीकेशन ई इपिक नामक मोबाइल एप्लीकेशन के जरिए कोई भी वोटर्स है वो अपना डिजिटल संस्करण अपने मोबाइल में, जिस तरह आप दोस्तों हमारा जो आधार कार्ड है वो डाउनलोड करते हैं, इसी तरह आप अपना इपिक कार्ड भी डाउनलोड कर सकते हैं। और आज के दिवस के अवसर पर हमारे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने दोस्तों यह मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च कर दी है।
और दोस्तों कुछ इसमें प्रक्रिया है, जिस तरह ओटीपी, आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना चाहिए, इसी तरह की फैसिलिटीज होनी चाहिए, वो ही डाउनलोड कर सकता है। और इसकी मदद से मतदाता पहचान पत्र को डिजिटल रूप में रखा जा सकेगा, यानी कि आप अपने डिजिटल वॉलेट में यह हमारा जो इलेक्शन कार्ड है वो रख सकते हैं। और राष्ट्रीय मतदाता दिवस, उनसे जुड़े हुए कुछ और क्वेश्चन की बात करें। राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी को ही क्यों मनाया जाता है? क्योंकि भारत निर्वाचन आयोग, हमारे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का गठन 25 जनवरी 1950 को हुआ था और इसीलिए हम प्रतिवर्ष 25 जनवरी को नेशनल वोटर्स डे मनाते हैं। और राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाने का उद्देश्य क्या है? राजनीतिक प्रक्रिया में युवाओं की भागीदारी बढ़ाना। और आपको भी पता है कि हमारा देश विश्व में सबसे यंग है। हमारे देश में युवाओं की जो संख्या है, आबादी है, वो काफी ज्यादा है और इसीलिए वर्तमान में हमारे देश में सबसे ज्यादा, हमारा भारत देश सबसे युवा देश भी है। और पहली बार राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया गया था? पहली बार मनाया गया था 25 जनवरी 2011 को। और भारतीय संविधान के अनुच्छेद यानी कि आर्टिकल 325 एवं 326 के अनुसार प्रत्येक वयस्क नागरिक को जो पागल या अपराधी न हो मताधिकार प्राप्त है। तो यह फैक्ट भी हमें याद रखना है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में दोस्तों हमारे यह नेशनल वोटर्स डे से जुड़ा हुआ प्रावधान कहां पर किया गया है? हमारे संविधान के आर्टिकल 325 एवं 26 में। पांचवा क्वेश्चन, हाल ही में अंडमान और निकोबार कमान ने किस नाम से संयुक्त सैन्य अभ्यास आयोजित किया? हाल ही में अंडमान निकोबार कमान ने दोस्तों कवच नाम से एक संयुक्त सैन्य अभ्यास आयोजित किया, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है कवच। कुछ दिन पहले डेजर्ट नाइट 21 नामक भी एक हवाई अभ्यास यानी कि हमारा वायुसेना द्वारा अभ्यास आयोजित किया गया। कहां पर दोस्तों? जोधपुर में, राजस्थान में आयोजित किया गया था। और संयुक्त सैन्य अभ्यास कवच कहां आयोजित हुआ है? अंडमान सागर और बंगाल की खाड़ी में। संयुक्त सैन्य अभ्यास कवच में कौन शामिल होंगे? तो इसमें हमारी भारतीय नौसेना, भारतीय थल सेना और भारतीय वायुसेना और भारतीय तट रक्षक इसमें शामिल होंगे। और इसका नाम क्या है दोस्तों, यह आपको याद रखना है, कवच। और कवच अभ्यास किसके तत्वाधान में हुआ है? अंडमान और निकोबार कमान के तत्वाधान में। कवच अभ्यास किस उद्देश्य से आयोजित किया गया है? भारत की तीनों सेनाओं की संयुक्त युद्ध क्षमताओं को बेहतर करने के उद्देश्य से यह कवच नामक संयुक्त सैन्य अभ्यास आयोजित किया गया। और कवच अभ्यास के साथ संयुक्त खुफिया निगरानी टोही यानी कि आईएसआर अभ्यास भी आयोजित किया गया है।
छठा क्वेश्चन, देश का पहला कौशल विकास विश्वविद्यालय कहां बनेगा? दोस्तों हमारा भारत देश का सबसे पहला कौशल विकास विश्वविद्यालय यानी कि स्किल डेवलपमेंट यूनिवर्सिटी जो बनाया जाएगा दोस्तों उत्तर प्रदेश में। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है उत्तर प्रदेश में हमारे भारत देश की पहली कौशल विकास विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा। और देश का पहला कौशल विकास विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश में कहां बनेगा? चौबेपुर के रजवाड़ी में। तकरीबन 45 एकड़ भूमि पर इसको निर्मित किया जाएगा। और जिला प्रशासन ने चिन्हित भूमि की जानकारी के साथ कौशल विकास मंत्रालय को एक प्रस्ताव भेज दिया है और हवाई पट्टी के नाम से चिन्हित जमीन रक्षा मंत्रालय की है और इसीलिए दोनों मंत्रालयों के बीच उसका हस्तांतरण भी किया जाएगा। और इस विश्वविद्यालय में बाजार की जरूरत के अनुसार भी पाठ्यक्रम संचालित किए जाएंगे और इसके जरिए पूर्वांचल और पड़ोसी राज्यों के युवाओं को रोजगार दिलाने में भी यह विश्वविद्यालय मददगार साबित होगा। तो पहला हमारा भारत देश का यह कौशल विकास विश्वविद्यालय स्थापित होने जा रहा है उत्तर प्रदेश में। और केंद्रीय कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्री कौन है? तो इमेज में आप देख सकते हैं महेंद्र नाथ पांडे हमारे भारत देश के वर्तमान में केंद्रीय कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्री है। सातवां क्वेश्चन, हाल ही में यूनियन बजट मोबाइल एप्लीकेशन किसने लॉन्च की? यूनियन बजट नामक मोबाइल एप्लीकेशन हमारी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने लॉन्च की है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है निर्मला सीतारमण। और यह यूनियन बजट नामक मोबाइल एप्लीकेशन की बात करें तो इस मोबाइल ऐप में संविधान के अनुरूप अनुदान और वित्त मांग विधेयक तथा वार्षिक वित्तीय विवरण सहित केंद्रीय बजट से संबंधित 14 दस्तावेज देखे जा सकते हैं। और ऐप में मुद्रण, सर्च, डाउनलोडिंग जैसी सहज विशेषताएं हैं और यह हिंदी और अंग्रेजी दो भाषाओं में उपलब्ध होगी मोबाइल एप्लीकेशन। और इस बार दोस्तों हमारा जो यूनियन बजट है इसकी प्रिंट कॉपी नहीं दी जाएगी, कोविड 19 का संक्रमण फैलने का खतरा है और इसीलिए दोस्तों सॉफ्ट कॉपी मोबाइल के इस एप्लीकेशन में अवेलेबल की जाएगी। और यूनियन बजट मोबाइल ऐप किसने डेवलप किया है? तो डेवलप किया है एनआईसी ने। एनआईसी बोले तो नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर ने यह हमारे यूनियन बजट मोबाइल एप्लीकेशन को डेवलप किया है। वित्त मंत्रालय द्वारा प्रतिवर्ष परंपरागत तरीके से हलवा सेरेमनी का आयोजन किया जाता है। यह हलवा सेरेमनी क्या है दोस्तों? बजट से जुड़ा हुआ एक खास रस्म है, खास रस्म है यह हलवा सेरेमनी। और हाल ही में यह हलवा सेरेमनी आयोजित की गई, तो इनके बारे में भी मैं आज आपको बता देता हूं।
बजट बनने का काम पूरा हो जाता है और बजट छपने के लिए चला जाता है, तब वित्त मंत्री सबका मुंह मीठा करवाती है और वित्त मंत्री के अलावा वित्त राज्य मंत्री, वित्त सचिव भी इस सेरेमनी में हिस्सा लेते हैं। यानी कि यह जो पुरानी रस्म है इसे बोलते हैं हलवा सेरेमनी। और जब यूनियन बजट की बात करते हैं तो बजट से जुड़े हुए कुछ महानुभावों की बात करें तो इसमें शामिल है वित्त मंत्री बोले तो निर्मला सीतारमण, हमारे वित्त राज्य मंत्री कौन है? अनुराग ठाकुर, हमारे वित्त सचिव कौन है? अजय भूषण पांडे, और मुख्य आर्थिक सलाहकार है के वी सुब्रमण्यम। इन सभी ने दोस्तों ये यूनियन बजट की जो प्रोसेस है इसमें हिस्सा लेते हैं। आठवां क्वेश्चन, हाल ही में सीमा सुरक्षा बल यानी कि बीएसएफ ने जम्मू कश्मीर के किस जिले में 150 मीटर लंबी सुरंग का पता लगाया है? हमारे बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स ने हाल ही में 150 मीटर लंबी सुरंग का पता लगाया है और वो कौन से जिले में? तो याद रखो जम्मू कश्मीर के कठुआ जिले में 150 मीटर लंबी सुरंग का पता लगाया गया। इमेज में आप देख सकते हैं दोस्तों, यह जो सुरंग है वो 150 मीटर लंबी है। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में जम्मू संभाग के कठुआ जिले में हमारे सीमा सुरक्षा बल को 150 मीटर लंबी सुरंग का पता चला। 6 से 8 साल पुरानी यह सुरंग काफी बड़ी है, जिसे काफी समय में आतंकवादियों की घुसपैठ के लिए इस्तेमाल किया जाता रहा होगा, ऐसा माना जाता है। और हाल ही में बीएसएफ ने इसका पता लगाया है। सीमा के उस पार पाकिस्तान में शकरगढ़ जिले में अबियाल डोगरा और किंगरे दे कोठे की सीमा चौकियां है, जो जैश ए मोहम्मद के आतंकवादियों को तैयार करने का गढ़ है। यानी कि यह हमारी जो सुरंग जो पाई गई है इसमें सामने वाले छोर पर दोस्तों जैश ए मोहम्मद के आतंकवादियों को तैयार करने का गढ़ माना जाता है। और पिछले वर्ष सीमा सुरक्षा बल ने पाकिस्तान द्वारा बनाई गई इस प्रकार की सुरंगों को खोजकर नष्ट करने का एक अभियान भी चलाया था। नौवां क्वेश्चन, देश में सबसे अधिक टीकाकरण करने वाले राज्यों में कौन शीर्ष पर है? दोस्तों हमारे भारत देश में टीकाकरण का जो अभियान है, कोविड 19 का जो टीकाकरण का अभियान है वो पूरे देश में जोर शोर से चल रहा है और अभी तक इस मामले में टॉप पर है कर्नाटक राज्य। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है कर्नाटक। देश में सबसे अधिक टीकाकरण करने वाले राज्यों में कर्नाटक शीर्ष स्थान पर है और राज्य में आज तक एक लाख बयासी हजार से अधिक अग्रिम पंक्ति के स्वास्थ्य कर्मियों का टीकाकरण किया गया है। किस राज्य में? कर्नाटक राज्य में। और कर्नाटक से जुड़े हुए कुछ फैक्ट कर्नाटक के राज्य प्रतीक के बारे में दोस्तों दो दिन पहले ही मैंने आपको बताया था। यदि आपको याद है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए, जो आप लिख देंगे फिर आप उसे कभी नहीं भूलेंगे।
दसवां क्वेश्चन, वर्ष 2021 का प्रतिष्ठित माइकल और शीला हेल्ड पुरस्कार किसने जीता है? 2021 का प्रतिष्ठित माइकल और शीला हेल्ड पुरस्कार जीता है निखिल श्रीवास्तव ने, एडम मार्क्स ने और डैनियल एलन स्पिलमैन, तीनों ने यह पुरस्कार जीता है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है उपर्युक्त सभी। और यहाँ तीनों को आप इमेज में देख सकते हैं। तो हमारे भारतीय मूल के यह व्यक्ति है निखिल श्रीवास्तव, जो यहाँ पहले नंबर पर है। कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय बर्कले के निखिल श्रीवास्तव, स्विट्जरलैंड के एडम मार्क्स और अमेरिका के येल विश्वविद्यालय के डैनियल एलन स्पिलमैन को 2021 का माइकल एवं शीला हेल्ड पुरस्कार प्रदान किया गया है। और माइकल एवं शीला हेल्ड पुरस्कार की बात करें, यह पुरस्कार प्रतिवर्ष मिश्रित और असतत अनुकूलन या कंप्यूटर विज्ञान के संबंधित भागों जैसा कि एल्गोरिदम और जटिल सिद्धांतों के डिजाइन और विश्लेषण के क्षेत्रों में उत्कृष्ट, अभिनव, रचनात्मक और प्रभावशाली अनुसंधान के सम्मान में दिया जाता है। और माइकल एवं शीला हेल्ड पुरस्कार की स्थापना कब की गई थी? 2017 में। 2017 में माइकल और शीला, शीला हेल्ड के नेतृत्व में इस पुरस्कार की स्थापना की गई। और पुरस्कार में क्या प्रदान किया जाता है? एक पदक एवं एक लाख अमेरिकी डॉलर प्रदान किया जाता है। ग्यारहवां क्वेश्चन, भारतीय रेलवे के south east central railway Raipur division ने पहली बार पाँच मालगाड़ियों को जोड़कर चलाया, इस ट्रेन का नाम क्या रखा गया? दोस्तों पहली बार पाँच मालगाड़ियों को जोड़कर एक ट्रेन बनाई गई और इस ट्रेन का नाम रखा गया वासुकी। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है वासुकी। इमेज में आप देख सकते हैं दोस्तों, पाँच मालगाड़ियों को जोड़कर यह सबसे लंबी रेलगाड़ी बनाई गई। भारतीय रेलवे के दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे जोन ने हाल ही में भारतीय रेलवे नेटवर्क पर सबसे लंबी मालगाड़ी का संचालन करने का एक नया रिकॉर्ड बनाया है। और भारतीय रेलवे के south east central railway Raipur division ने पहली बार पाँच मालगाड़ियों को जोड़कर चलाया गया। पाँच मालगाड़ियों को जोड़ने से मालगाड़ी की कुल लंबाई लगभग 3.5 किलोमीटर हो गई और इस ट्रेन का नाम वासुकी रखा गया था। और भिलाई डी कैबिन से कोरबा के बीच की दूरी 224 किलोमीटर है और वासुकी ने पाँच रैक के साथ इस दूरी को कवर किया और ट्रेन को इस दूरी को तय करने में लगभग सात घंटे का समय लगा। तो यह हमारे रेलवे द्वारा की, स्थापित किया गया एक नया कीर्तिमान है। इमेज में आप देख सकते हैं दोस्तों, 3.5 किलोमीटर लंबी रेलगाड़ी।
और वासुकी को एक लोको पायलट, एक गार्ड और एक सहायक लोको पायलट की मदद से संचालित किया गया था। बारहवां क्वेश्चन, हाल ही में सुर्खियों में रहा एबेल 370 क्या है? दोस्तों एबेल 370 जो हाल ही में सुर्खियों में रहा है वो है आकाश गंगाओं का एक विशाल क्लस्टर। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है आकाश गंगाओं का एक विशाल क्लस्टर, बोले तो एबेल 370। हाल ही में नासा ने आकाश गंगाओं के एक विशाल क्लस्टर एबेल 370 की एक अद्भुत इमेज जारी की। इमेज में आप देख सकते हैं दोस्तों, इसी तरह की एक अद्भुत इमेज हाल ही में नासा ने जारी की है। और पृथ्वी से लगभग 4.9 बिलियन प्रकाश वर्ष की दूरी पर स्थित एबेल 370 एक आकाश गंगा क्लस्टर है जिसमें कई सौ आकाश गंगाएं मौजूद है। और आकाश गंगा क्लस्टर संपूर्ण ब्रह्मांड में सबसे बड़े खगोलीय निकाय होते हैं जो कि गुरुत्वाकर्षण के कारण एक साथ रहते हैं। गुरुत्वाकर्षण के साथ यह एक साथ रहते हैं। तेरहवां क्वेश्चन, हाल ही में मिस्र ने किसके साथ अपने राजनयिक और आर्थिक संबंधों को पुनः बहाल करने की घोषणा की है? हाल ही में मिस्र, मिस्र बोले तो इजिप्त, और इजिप्त ने हाल ही में कतर देश के साथ अपने राजनयिक और आर्थिक संबंधों को पुनः बहाल करने की घोषणा की है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है कतर देश, और इजिप्त देश ने यह घोषणा की है। तो देखो, मिस्र उस अरब चौकड़ी या अरब क्वार्टेट का हिस्सा था जिसने कतर पर आतंकवाद का समर्थन करने और ईरान के अत्यधिक निकट होने का आरोप लगाया था तथा इसके कारण उन्होंने वर्ष 2017 में कतर की भू, वायु और जलीय नाकेबंदी कर दी थी। चौदह क्वेश्चन, प्रसिद्ध तोशाली राष्ट्रीय शिल्प मेला कहां शुरू हुआ? हाल ही में दोस्तों यह तोशाली राष्ट्रीय शिल्प मेला शुरू हुआ है ओडिशा राज्य में। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ओडिशा। और ओडिशा के मुख्यमंत्री कौन है? नवीन पटनायक। वार्षिक तोशाली राष्ट्रीय शिल्प मेले का उद्घाटन किसने किया है? ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने दोस्तों वर्चुअली तरीके से इस मेले का उद्घाटन किया। लेकिन यह वार्षिक तोशाली राष्ट्रीय शिल्प मेला कहां आयोजित किया गया है? भुवनेश्वर में आयोजित किया गया। और तोशाली शिल्प मेला पूर्वी भारत में सबसे लोकप्रिय हथकरघा और हस्तशिल्प मेलों में से एक बन गया है। और इस इवेंट के लिए जनता मैदान स्थल पर कुल 250 स्टॉल लगाए गए हैं, जिसमें देश भर से सर्वश्रेष्ठ हथकरघा और हस्तशिल्प प्रदर्शित किए गए हैं। और जब आयोजित किया गया है ओडिशा में और भुवनेश्वर में, तो ओडिशा की कैपिटल का नाम है भुवनेश्वर, और भुवनेश्वर को दोस्तों सिटी ऑफ टेम्पल यानी कि मंदिरों का शहर भी कहा जाता है। किसको? भुवनेश्वर को।
और ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक और ओडिशा के राज्यपाल गणेशी लाल। और ओडिशा में दोस्तों हर वर्ष एक महत्वपूर्ण त्योहार आयोजित किया जाता है और इसका नाम क्या है, यदि आपको याद है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए, क्योंकि यह ओडिशा का राज्य पर्व है। और हमारे भारत देश की सबसे बड़ी खारे पानी की झील चिल्का, वो भी ओडिशा में स्थित है। पंद्रहवां question, I H A I national ice hockey championship किसने जीती है? I H A I national ice hockey championship हाल ही में जीत ली है I T B P ने, यानी कि इंडो तिब्बत बॉर्डर पुलिस ने यह नेशनल आइस हॉकी चैंपियनशिप जीत ली। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर था I T B P, यानी कि भारतीय तिब्बत सीमा police, Indo Tibet border police ने गुलमर्ग में फाइनल मुकाबले में लद्दाख को हराकर ice hockey association of India, short में बोले तो I H A I की 10वीं राष्ट्रीय आइस हॉकी प्रतियोगिता यानी कि नेशनल आइस हॉकी चैंपियनशिप जीत ली है। और लद्दाख को भारत में आइस हॉकी की राजधानी भी माना जाता है। आइस हॉकी की राजधानी किसको माना जाता है? लद्दाख को। और जब यह चैंपियनशिप जीत ली है आईटीबीपी ने, आईटीबीपी की स्थापना कब हुई? 24 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में। और आईटीबीपी का हेडक्वार्टर हमारी कैपिटल नई दिल्ली में स्थित है। और आईटीबीपी के वर्तमान डीजी कौन है? एस एस देशवाल, जो इमेज में आप देख सकते हैं। और ice hockey association of India के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? के एल कुमार। कौन? के एल कुमार। और अब बात करते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चन की। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में सुर्खियों में रहा नुगु जलाशय किस राज्य में स्थित है? एक जंगली हाथी दोस्तों यह नुगु जलाशय में फंस गया था और एक रेस्क्यू ऑपरेशन के जरिए इस हाथी को सही सलामत बचा लिया गया है नुगु जलाशय में, और इसीलिए यह सुर्खियों में रहा। और यह किस राज्य में स्थित है नुगु जलाशय? कर्नाटक राज्य में। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर था कर्नाटक राज्य। लगभग सभी दोस्तों ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। उनमें से कुछ सब्सक्राइबर फ्रेंड के मैं नाम लेना चाहूंगा, वो है सोलंकी निकुल सिंह, राज प्रणामी, चौहान चेतन सिंह, वनराज सिंह डाबी, वसावा दीप्तेश, नीतीश यदुवंश, ठाकुर दिवेन, हरप्रीत सिंह, पूनम अगरिया, ब्रिजेश यादव जय हिंद। इन सभी दोस्तों ने इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया। ड्रीम वर्दी, रेखा बोखानी, अभिषेक राठौर, चत्थर गैमर, राजकुमार गोंड, परमार महेश, घनो महिड़ा, आशीष राउत। इन सभी दोस्तों का आंसर बिल्कुल सही। सोलंकी मनोज, डामोर मनोहर, कृणाल एग्रीफार्म, पिंगल करण सिंह, प्रफुल्ल गायकवाड़, हसमुख राजपूत डाभी, कन्हैयालाल और कृष्णा कुमार राजवंशी। इन सभी दोस्तों को सही आंसर देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आज के वीडियो का क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर। छत्तीसगढ़ निम्न में से किस जिले में अपना पहला तीन दिवसीय पक्षी महोत्सव का आयोजन करेगा? छत्तीसगढ़ राज्य अपना पहला तीन दिवसीय पक्षी महोत्सव का आयोजन किस जिले में करेगा? सही ऑप्शन आपने देख लिया है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर लिखिए, और जो आप एक बार लिख देते हैं फिर आप उसे कभी नहीं भूलते। और आज का वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तो फेसबुक, व्हाट्सएप या टेलीग्राम के जरिए इस वीडियो के लिंक आपके दोस्तों को शेयर करना मत भूलिएगा। बस छोटी सी उम्मीद के साथ वीडियो खत्म करते हैं, फिर मिलेंगे नए करंट अफेयर वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।